आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो कीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अभी डाउटनेट करें प्रशन है, सोडियम को हाइड्रोजन की धारा में गर्म करते हैं तब हमें सोडियम हाइड्राइज मिलता है जो एक योक है, ये लगबख 700ド Capitol पर turn गर्म करते हैं तो sodium यह हमारा क्या है, sodium है, sodium, यह हमारा, यह sodium hydride, अगर अभी क्रिया को बराबर करें, तो यहां पर हमें 2 hydrogen है, तो यहां 2 कर दोगे, तो 2 hydrogen हो जाएगा, तो 2 sodium हो गया, यहां पर आप 2 कर दोगे, ठीक है, तो जब भी sodium और hydrogen को 700 degree Celsius की धारा में गर्म करेंगे, ठीक है, hydrogen की धारा में 700 degree Celsius अपमान रखते हैं, तब हमें NH, यानिक sodium hydride, प्राथ होता है, दूसरा हमारा है, di hydrogen, सूर के प्रकास की उपस्थिती में, क्लोरीन से क्रिया कर दी है, di hydrogen, यानिक H2, ठीक है, चले देखते हैं, तो जब हमारा H2, यानिक di hydrogen, साथ में Cl2, यह Cl2 क्या है, है, क्लोरीन, ठीक है, किस की उपस्थिती, सूर की, सूर के प्रकास की उपस्थिती, ठीक है, तब क्या प्राप्त होता है, hydrogen chloride, ठीक है, HCl प्राप्त होता है, ठीक है, जब H2 और Cl2, di hydrogen, सूर के प्रकास की उपस्थिती में, क्लोरीन से किरिया करता है, तो hydrogen chloride gas बनाता है, ठीक है, बराबर करोगे, तो यहाँ 2 hydrogen, 2 chlorine, तो यहाँ 2 लगा दोगे, तो 2 hydrogen, 2 chlorine, इधर भी हो जाएगा, ठीक है, तीसरी हमारी दी गई है, di hydrogen को गर्म copper oxide पर प्र CuO, यह क्या है, copper oxide, साथ में क्या है, hydrogen, तब हमें यह copper मिलेगा, और साथ में H2O, यह हमारा copper, यह जल, ओके, तो जब गर्म copper oxide रहता है, उस पर hydrogen gas प्रवाहिद करते हैं, तो copper और जल बनता है, ठीक, समझ गया, यहाँ पर एक copper है, यहाँ पर भी एक copper, यहाँ दो hydrogen, यहाँ भी दो hydrogen, यहाँ एक oxygen है, यहाँ भी एक oxygen है, सारी अभी क्रिया balance है, ओके, थैंक यू.